Hello friends, welcome back to my YouTube channel study art hub. आज डिस्कस करने वाली हूँ केजी सुब्रमण्यम के बारे में। लास्ट क्लास में रणवीर सक्सेना की जो ये पेंटिंग्स आपको दिख रही है, रणवीर सक्सेना की, रणवीर सक्सेना तक के डिस्क्रिप्शंस लास्ट क्लास में कंप्लीट हो चुके हैं। अब स्टार्ट करती हूँ केजी सुब्रमण्यम के बारे में। कलपति गणपति सुब्रमण्यम बहुत फेमस आर्टिस्ट, म्यूरलिस्ट रहे हैं और इवन प्रिंट मेकर भी। सो चैनल पर न्यू है, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मेक श्योर आपने लाइक कर दिया होगा। क्लास से स्टार्ट करती हूँ। केजी सुब्रमण्यम, अगर लाइक नहीं किया तो प्लीज़ आप लाइक कर दीजिए। चलिए, केजी सुब्रमण्यम का जन्म 1924 ईस्वी में हुआ था, 2016 में इनकी मृत्यु। केजी सुब्रमण्यम का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 1924 पालघाट, केरल में, केरल में, केरला से बिलोंग करते हैं। केजी सुब्रमण्यम का फुल नेम पूछा जा रहा है, कलपति गणपति सुब्रमण्यम। केजी सुब्रमण्यम को किस वर्ष पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? 1975 में इनको पद्मश्री अवार्ड मिला था केजी सुब्रमण्यम को। पहला भारतीय चित्रकार जिसे कालिदास सम्मान, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी गई है कि पहला भारतीय चित्रकार कौन था जिनको कालिदास सम्मान मिला, केजी सुब्रमण्यम थे। और ये कालिदास सम्मान, ये अवार्ड मिलता कहाँ से है? तो ये अवार्ड मिलता है एमपी से, एमपी मीन्स मध्य प्रदेश से मिलता है। केजी सुब्रमण्यम को मध्य प्रदेश सरकार ने किस वर्ष कालिदास सम्मान से सम्मानित किए? 1981 में। प्रसिद्ध पुस्तक मूविंग फोकस किस वर्ष प्रकाशित हुई? मूविंग फोकस 1978 में। केजी सुब्रमण्यम किस पश्चिमी कलाकार की कला से काफी प्रभावित थे? हेनरी मैटिस से काफी प्रभावित रहे हैं। हेनरी मैटिस बिलोंग करते हैं। केजी सुब्रमण्यम किस कला शैली से काफी प्रभावित रहे थे? कला शैली अभिव्यंजनावादी शैली। अभिव्यंजनावादी शैली इंग्लिश में इसे बोलते हैं expressionism. Expressionism, expressionism art movement कब चला, कहाँ चला? ये स्टार्ट हुआ था जर्मन में। जर्मन में ये कला आंदोलन स्टार्ट हुआ था 1904 से लेकर के 1914 तक चला था। इसके टू पार्ट्स हुए थे अभिव्यंजनावाद के, एक था डाई ब्रूके, डाई ब्रूके स्टार्ट हुआ था 1904 में और 1912 तक चला था। दूसरा था blue rider group, blue rider group इसका एग्जैक्ट टाइम है 1912 से लेकर के 1914 तक चला, 1914 तक। और डाई ब्रूके जो रहे हैं इसके जन्मदाता कहे जाते हैं लुडविग किर्शनर और ब्लू राइडर ग्रुप के जन्मदाता कहे जाते हैं वेस्ली कंडेंस्की। और अभिव्यंजनावाद जिसे एक्सप्रेशनिज्म कहते हैं उसके जन्मदाता हैं एडवर्ड मुंक। मुंक की एक बहुत फेमस पेंटिंग है क्राइस्ट चीक। ठीक है, चलिए अब क्लियर हो गया कि अभिव्यंजनावाद बेसिकली है क्या। तो एक कला आंदोलन है जो स्टार्ट होता जर्मन में। किस कलाकार का उपनाम मनीदा था? मनीदा केजी सुब्रमण्यम का उपनाम था मनीदा। केजी सुब्रमण्यम द्वारा निर्मित न्यू दिल्ली भित्ति चित्र बनाई गई थी, प्रसिद्ध भित्ति चित्र गांधी दर्शन, गांधी दर्शन म्यूरल 1968-69 में इन्होंने बनाया था। उनके सहयोगी कौन थे? के लक्ष्मण गौड़। के लक्ष्मण गौड़ जो बहुत फेमस रहे प्रिंट मेकर के लिए, इनकी एक प्रिंट मेकिंग है ना, मैन वुमेन एंड ट्री, उन्होंने हेल्प किया था के जी सुब्रमण्यम का दिल्ली दर्शन म्यूरल बनाने में 1969 में इन्होंने बनाया। सेकंड है the king of dark chamber, बहुत फेमस है the king of dark chamber, most important lines है ये सब। इनकी भित्ति चित्र ये भी म्यूरल है, कहाँ बनाए थे? तो ये लखनऊ में रविंद्रालय भवन में बनाए थे, रविंद्रालय भवन के बाहर 1960। किस चित्रकार के चित्रों को खाकी चित्र श्रृंखला के नाम से जाना जाता है? के जी सुब्रमण्यम के चित्र को खाकी चित्र श्रृंखला के नाम से जाना जाता है। Moving focus, the east and west, uncount in arts पुस्तक के लेखक कौन है? के जी सुब्रमण्यम। के जी सुब्रमण्यम प्रमुख रूप से किस लिए जाने जाते हैं? भित्ति चित्र के लिए, म्यूरल पेंटिंग के लिए फेमस रहे हैं। किस भित्ति कलाकार ने Jyoti private limited company Baroda Gujarat के लिए म्यूरल बनाए थे? के जी सुब्रमण्यम। के जी सुब्रमण्यम को किस वर्ष पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया था? 2006 में इनको पद्म भूषण अवार्ड मिला था। किस कलाकार को स्कॉलर कलाकार के नाम से जाना जाता है? के जी सुब्रमण्यम को स्कॉलर कलाकार के नाम से भी जाना जाता है। किस वर्ष के जी सुब्रमण्यम को महाराष्ट्र राज्य प्रदर्शनी में प्रथम पुरस्कार मिला था? 1961 में। 1965 में के जी सुब्रमण्यम किस कला संस्था के सदस्य बने थे? राष्ट्रीय ललित कला एकेडमी न्यू दिल्ली। के जी सुब्रमण्यम कब से कब तक all India handloom board Mumbai के डिजाइनिंग सलाहकार रहे थे? 1959 टू 61। प्रसिद्ध भित्ति चित्र the king of dark chamber 1963 में किसने चित्रित किया? के जी सुब्रमण्यम ने। केरल राज्य सरकार ने के जी सुब्रमण्यम को कब राजा रवि वर्मा अवार्ड दिए थे? नाइनटीन टू थाउजेंड वन में, टू थाउजेंड वन में। के जी सुब्रमण्यम की कर्मस्थली कहाँ थी? बड़ौदा थी।
केजी सुब्रमण्यम किस वर्ष शांति निकेतन स्थित कला भवन में छात्र के रूप में शामिल थे? 1944, 1944 में। हिंदी भवन में विनोद बिहारी मुखर्जी द्वारा बनाया गया प्रसिद्ध म्यूरल मध्यकालीन हिंदू संत 1947 में बनाए थे। उनके सहयोगी कौन थे? उनके साथ केजी सुब्रमण्यम ने उनके हेल्प किया था। जिस तरह से लक्ष्मण गौड़ इनके सहयोगी रहे थे इनके गांधी म्यूरल में, दिल्ली वाले में, उसी तरह इन्होंने हिंदी भवन में केजी सुब्रमण्यम ने इनके सहयोग दिए थे विनोद बिहारी मुखर्जी का। प्रसिद्ध mural the king of dark chamber कहाँ पर बनाया गया है? रविंद्रालय भवन के बाहर प्रवेश द्वार पर, लखनऊ में। केजी सुब्रमण्यम के चित्रण में किस रंग की अधिकता पाई गई है? केजी सुब्रमण्यम की जो पेंटिंग्स है उसमें भूरे रंग की अधिकता पाई गई है, ब्राउन कलर्स की। केजी सुब्रमण्यम गुजरात ललित कला एकेडमी के अध्यक्ष कब बने थे? गुजरात ललित कला के एकेडमी के अध्यक्ष बने 1968 टू 74। केजी सुब्रमण्यम के चित्रों को खाकी चित्र श्रृंखला क्यों कहा गया? भूरे रंग की अधिकता होने के कारण ब्राउन कलर्स इन्होंने खाकी श्रृंखला में, ये कह लें कि ब्राउन कलर के टोन में इन्होंने बनाया, इसलिए भूरे रंग की अधिकता के लिए इनको खाकी श्रृंखला पेंटिंग को कहा गया। प्रसिद्ध म्यूरल मेरे सपनों का भारत, बहुत फेमस म्यूरल है मेरे सपनों का भारत, किसका रहा है? केजी सुब्रमण्यम का। The king of dark chamber mural को किस सामग्री में बनाया गया था? टेराकोटा टाइल्स में, ग्लेजिंग टेराकोटा टाइल्स, याद रखिएगा, ग्लेजिंग, ग्लेजिंग टेराकोटा टाइल्स में बनाया गया था। केजी सुब्रमण्यम को किस वर्ष भारत सरकार ने पद्म विभूषण से सम्मानित किया? इनको पद्म विभूषण अवार्ड मिला था 2012 में। भारत में सेरीग्राफी सिल्क स्क्रीन विधा के जनक किसे कहा जाता है? सेरीग्राफी सिल्क स्क्रीन, देखिए एक बात और बता दे रही हूँ, जो सेरीग्राफी ये प्रोसेस है प्रिंट मेकिंग का, भारत में इसका इन्वेंशन भी इन्होंने ही किया है, केजी सुब्रमण्यम ने। यहाँ कहा जा रहा है ना, भारत में सेरीग्राफी सिल्क स्क्रीन विधा का जनक, जन्मदाता है ये, फाउंडर। केजी सुब्रमण्यम बड़ौदा विश्वविद्यालय के ललित कला विभाग में विभागाध्यक्ष कब रहे, कब बने थे? 1951 में, 1951 में। केजी सुब्रमण्यम को 1991 में किस विश्वविद्यालय ने अवन गगन पुरस्कार से सम्मानित किए? विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन से। भारत में ग्लास पेंटिंग, कांच पर चित्रकारी करने के लिए किसे जाना जाता है? ग्लास पेंटिंग के लिए केजी सुब्रमण्यम फेमस रहे हैं, इन्होंने काम किया है। केजी सुब्रमण्यम द्वारा चित्रित प्रसिद्ध चित्र स्टूडियो 1965 में इन्होंने बनाया था। उसका मटेरियल क्या था? ऑयल कलर में बनाए थे। ऑयल कलर में इन्होंने स्टूडियो पेंटिंग बनाई।
बड़ौदा के किस कलाकार ने all India handloom board Bombay के डिजाइनिंग सलाहकार के पद पर रहकर काम किए? केजी सुब्रमण्यम। केजी सुब्रमण्यम को किस वर्ष ललित कला एकेडमी न्यू दिल्ली का राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुआ था? 1965 में। केजी सुब्रमण्यम ने चित्रकला का अध्ययन कहाँ किया? विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन से इन्होंने अपना एजुकेशन कंप्लीट किया Painting का। विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन में केजी सुब्रमण्यम ने किसके सानिध्य में रहकर इन्होंने चित्रकला की शिक्षा ली थी? नंदलाल बोस और विनोद बिहारी मुखर्जी के सानिध्य में रहकर। That means कि इनके टीचर रहे हैं नंदलाल बोस और Binod Bihari Mukherjee. The king of dark chamber mural चित्र करने में केजी सुब्रमण्यम के सहयोगी थे, रहे थे ग्यारसी लाल वर्मा और यामिनी रॉय। प्रसिद्ध क्राफ्टमैन ग्यारसी लाल वर्मा कहाँ से संबंधित थे? राजस्थान से बिलोंग करते हैं। केजी सुब्रमण्यम के भित्ति चित्र का प्रमुख माध्यम क्या रहा था? सामग्री टेराकोटा। किस कलाकार ने रविंद्र, रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित the king of dark chamber नाटक पर आधारित एक विशाल भित्ति चित्र को रिप्रेजेंट किए थे? केजी सुब्रमण्यम। तो ये लाइन नहीं भूलिएगा कि the king of dark chamber नाटक थी रविन्द्रनाथ टैगोर की, और उस नाटक को इन्होंने भित्ति चित्र में म्यूरल में रिप्रेजेंट किए, बनाए थे केजी सुब्रमण्यम। केजी सुब्रमण्यम का देहांत कब और कहाँ हुआ था? 2016 बड़ौदा में, बड़ौदा गुजरात में। इनके प्रमुख पुस्तकें हैं moving focus 1978, living tradition 1987, the creative circuit, the creative circuit 1992, the magic of making 2007 में, the east and west uncount in art, perspective of modern Indian art. इनकी ये वाली बहुत फेमस है, perspective of modern Indian art, moving focus. इनके प्रमुख चित्र देख लीजिए। फेरी टेल्स ऑफ पुरोपल्ली बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। एक्रेलिक में बनाया था, एक्रेलिक सीट और मिक्स मीडिया में। मुर्गा बेचने वाला इनका है, मुर्गा बेचने वाला और मुर्गे की लड़ाई जो कॉक फाइटिंग है वो के के हैबर की है। उन्होंने कॉक फाइटिंग बनाई, के के हैबर की है कॉक फाइटिंग, मुर्गे की लड़ाई, ठीक याद रखिएगा, के के हैबर की है मुर्गे की लड़ाई और इनकी है मुर्गा बेचने वाला। ताज पर बेला वादन अनुष्ठान बहुत फेमस रही है के जी सुब्रमण्यम की। मालवा की रातें एक्रेलिक शीट पे बनाए थे ऑयल कलर में, जो नगमा में एग्जिबिट है प्रेजेंट टाइम। गुलाबी औरत, नीला आदमी, गुलाबी औरत, नीला आदमी एक्रेलिक शेड पे बनाए थे 1980। Studio oil on canvas 1965। Saint Andrews का विवाह, ये सेंट एंड्रेस का विवाह बहुत फेमस है। मशरूम गॉड कागज पर वाटर कलर में बनाए थे। भित्ति चित्र the king of dark chamber, जैसा कि पता ही है, ये बहुत फेमस रहा है। टेराकोटा ग्लेजिंग टाइल्स में बनाए थे 1963 में। रविंद्रालय भवन के प्रवेश द्वार के बाहर प्रेजेंट किया गया है, एग्जिबिट है, वहीं पर बनाया गया है। मेरे सपनों का भारत, ये भी भित्ति चित्र है, 1969 में इन्होंने बनाया न्यू दिल्ली में। मंडप 1969 न्यू दिल्ली में। गांधी दर्शन टेराकोटा टाइल्स में 1969 में न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट आर्टिस्ट है रामचंद्र शुक्ल, जो बहुत फेमस रहे, इनको समीक्षावादी कलाकार कहा जाता है। रामचंद्र शुक्ल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 1925, तहसील हरैया, जिला बस्ती, उत्तर प्रदेश में। यूपी के आर्टिस्ट हैं। रामचंद्र शुक्ल किस लिए प्रसिद्ध हैं? कला समीक्षक और लेखक के लिए फेमस रहे हैं। प्रथम भारतीय कलाकार जिन्हें फ्रांस सरकार ने कला योगदान के लिए जीन ऑन फ्रेगोनार्ड अवार्ड दिए थे, रामचंद्र शुक्ल को ये अवार्ड मिला था फ्रांस से। रामचंद्र शुक्ल का संबंध कहाँ से था? इलाहाबाद से था, means Prayagraj, present time Prayagraj हो गया इलाहाबाद, इलाहाबाद से संबंध रहा था। भारत में समीक्षावादी चित्र शैली के जनक किसे कहा जाता है? रामचंद्र शुक्ल को। पूछा गया लाइन से सेम एज it is की समीक्षावादी कलाकार कौन है? रामचंद्र शुक्ल है। रामचंद्र शुक्ल कला समीक्षक के अलावा और किस रूप में प्रसिद्ध थे? आर्टिस्ट के रूप में, चित्रकार थे। किस कलाकार के चित्रों में मुख्य रूप से समीक्षात्मक व्यंग्य चित्रित किया गया? समीक्षात्मक व्यंग्य चित्रित किया गया रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल किस शैली के चित्रकार थे? समीक्षावादी शैली के चित्रकार थे, समीक्षावादी शैली के लिए फेमस रहे हैं। फ्रांस सरकार द्वारा सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कलाकार कौन माने जाते हैं? पहले भारतीय कलाकार रामचंद्र शुक्ल माने जाते हैं। रामचंद्र शुक्ल के चित्रों में प्रमुख रूप से किस रंग की प्रधानता रही है? ब्लू कलर्स की, नीले रंग की। और नीले रंग का प्रधानता किस आर्टिस्ट में रहा था? निकोलस रोरिक के पेंटिंग में, जिन्हें रंगों का जादूगर कहा जाता है। रामचंद्र शुक्ल ने चित्रकला की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी? इलाहाबाद विश्वविद्यालय से। कुर्सी पर बैठा उल्लू शीर्ष चित्र किस कलाकार ने चित्रित किया? रामचंद्र शुक्ल का है। रामचंद्र शुक्ल किस कला संकाय में कला समीक्षक पद पर कार्य कर रहे थे? ललित कला संकाय, काशी हिंदू विश्वविद्यालय, that means BHU, Banaras Hindu विश्वविद्यालय से।
भारत में समीक्षावादी चित्रण शैली की शुरुआत किसने की थी? रामचंद्र शुक्ल ने। रामचंद्र शुक्ल की कर्मस्थली कहाँ से संबंधित है? इलाहाबाद से। रामचंद्र शुक्ल ने चित्रकला की शिक्षा किसके सानिध्य में रहकर प्राप्त किए थे? क्षितिनाथ मजूमदार। क्षितिनाथ मजूमदार और सुखवीर सिंह सिंघल, ये दोनों स्टूडेंट थे इनके, रामचंद्र सॉरी हाँ रामचंद्र शुक्ल के। कला गुरु क्षितिनाथ मजूमदार से आपने किस कला टेक्निक का विविध विधिवत शिक्षा प्राप्त किए थे? वॉश टेक्निक, धोवन पद्धति मीन्स वाटर कलर से जो वॉश टेक्निक की जाती है उससे इन्होंने एजुकेशन लिए थे क्षितिनाथ मजूमदार से। प्रसिद्ध पुस्तकें रूपावली बहुत फेमस है, कला दर्शन, आधुनिक कला समीक्षावाद आदि किसने लिखी? रामचंद्र शुक्ल ने। भारत के प्रथम समीक्षावादी कलाकार किसे कहा जाता है? रामचंद्र शुक्ल को। रामचंद्र शुक्ल का देहांत कब और कहाँ हुआ था? 2016 में इलाहाबाद में हुआ था। रेखावली बहुत फेमस है। भारतीय चित्रकला शिक्षण पद्धति, चित्रकला का रसास्वाद, कला दर्शन, कला प्रसंग, आधुनिक कला समीक्षावाद, पश्चिमी पश्चिम आधुनिक चित्रकार, ये सारे पुस्तक रहे थे रामचंद्र शुक्ल के। रामचंद्र शुक्ल की कुछ फेमस पेंटिंग है। आपातकाल, अंतिम भोज, चंद्र यात्रा, कुर्सी पर बैठा हुआ उल्लू, ये बहुत फेमस है। एक कुर्सी बनाई गई है, कुर्सी बनाई गई है, ठीक है। उसके बाद इस तरह से एक उल्लू यहाँ पे बैठा है और कुछ उल्लू ऐसे तार पर ऐसे हैंग हुए हुए हैं, इस तरह से कॉम्पोजिशन है, देख लीजिएगा एक बार पिक्चर। आर्टिस्ट मनोहर कौल, इनका जन्म हुआ था 1925 में और 1999 में इनकी मृत्यु। मनोहर कौल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 1925 श्रीनगर कश्मीर में। प्रसिद्ध चित्र श्रृंखला म्यूज टू मूनलाइट किसने चित्रित किया? मनोहर कौर ने, मनोहर कौल ने। मनोहर कौल के पिता श्री कंठ कौल क्या थे? एक अध्यापक थे, टीचर। मनोहर कौल ने कहाँ से, कहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य से काफी प्रभावित रहे थे? तो ये बेसिकली नेचर से इन्फ्लुएंस थे, कश्मीर की वादियों से। मनोहर कौल ने एमए किस विषय से किया? इन्होंने अपने एजुकेशन कंप्लीट की थी एमए की अर्थशास्त्र से। 1988 में मनोहर कौल किस पत्रिका के संपादक भी रहे थे? कला दर्शन पत्रिका के संपादक भी रहे थे। मनोहर कौल के चित्रों में प्रमुख रूप से क्या देखने को मिलता है? नेचर्स, हिमालय दृश्य, बेसिकली लैंडस्केप में इन्होंने पेंटिंग्स बनाई है कश्मीर की, तो ज़्यादा इनकी पेंटिंग्स में नेचर देखने को मिलेगा। प्रसिद्ध चित्र प्रसिद्ध चित्र Indira ji in conversation with Lord Shiva को मनोहर कौल ने कब और कहाँ प्रदर्शित किए? 1985 आईफैक्स, जिसे कहते हैं All India Fine Arts and Craft Society, New Delhi में एग्जिबिट किए थे। मनोहर कौल को किस चित्रकार की चित्रकला को देखकर हिमालय के चित्रण करने का प्रेरणा मिला था? ये इन्फ्लुएंस रहे हैं निकोलस रोरिक। ऑल्दो निकोलस रोरिक जो जिन्हें कहा जाता है रंगों का रंगों का जादूगर और इनको कहा जाता है मास्टर ऑफ माउंटेन। इन्होंने ब्लू कलर में, इनके ब्लू कलर फेवरेट रही है, ब्लू में लैंडस्केप काफ़ी बनाए हैं। रशियन थे, रूस से बिलोंग करते हैं, इंडिया में आके सेटल्ड हो गए थे और 1774, 1974 में इनका जन्म हुआ था। मनोहर कौल ने ललित कला का अध्ययन कहाँ से किया? इन्होंने अपनी एजुकेशन कहाँ से ली? Sir A S technical institute New Delhi से। मनोहर कौल प्रमुख रूप से किस लिए जाने जाते हैं? दृश्य चित्र के लिए, बेसिकली लैंडस्केप के लिए फेमस रहे हैं। इनकी प्रमुख चित्र श्रृंखला है muse to moonlight, paper on water colour. Next artist है तैयब मेहता। तैयब मेहता का जन्म हुआ था 1925 में और 2009 में इनकी मृत्यु हो गई। तैयब मेहता का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 1925 कपडवंज जिला खेड़ा गुजरात में हुआ था। प्रसिद्ध चित्र जश्न, इनकी जश्न बहुत फेमस है जिसे इंग्लिश में बोलते हैं celebration. Celebration, although celebration Tyeb Mehta ने भी बनाई है, अगर दोनों ऑप्शन में रहेंगे तो तैयब मेहता, इवन सतीश गुजराल ने भी बनाई है। अगर दोनों ऑप्शन में होंगे तो तैयब मेहता करेक्ट हो जाएंगे और अगर ऑप्शन में तैयब मेहता नहीं हुए तो सतीश गुजराल करेक्ट होंगे। इस तरह का क्वेश्चन आ भी चुका है एग्जाम में, देख लीजिए। जश्न पेंटिंग किस कलाकार की है? तो तैयब मेहता की है। तैयब मेहता और सतीश गुजराल दोनों ने बनाई है, दोनों की फेमस भी रही है, लेकिन ज्यादा फेमस रही है तैयब मेहता की। तैयब मेहता ने किस आर्ट्स कॉलेज से चित्रकला का अध्ययन किए थे? Sir J J school of arts Mumbai से। तैयब मेहता को कब भारत सरकार ने पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया? 2007 में। तैयब मेहता का सर्वाधिक जीवन कहाँ बीता था? सर्वाधिक जीवन इनका टाइम स्पेंड हुआ है मुंबई में। तैयब मेहता को किस वर्ष त्रिनाले का स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ था? त्रिनाले का स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ था 1968 में। तैयब मेहता कैसे कलाकार के रूप में जाने जाते हैं? अभिव्यंजनावादी कलाकार के रूप में जाने जाते हैं, मीन्स एक्सप्रेशनिज्म आर्टिस्ट। प्रसिद्ध Tamil film, Tamil film meeting place, meeting place Kudal किस चित्रकार ने बनाई? तैयब मेहता की। बहुत फेमस है कुडाल मूवी। पूछा जाता है कि कुडाल मूवी किसकी है, तो वो मूवी है तैयब मेहता की। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइंस हैं।
तैयब मेहता का देहांत किस बीमारी के कारण हो गया था? इनको दिल का दौरा पड़ने के कारण इनकी। भारत का फ्रांसिस बेकन किस कलाकार को कहा जाता है? फ्रांसिस बेकन से इन्फ्लुएंस थे आर्टिस्ट तैयब मेहता। प्रसिद्ध चित्र श्रृंखला विकर्ण डायगोनल बहुत फेमस पेंटिंग है तैयब मेहता की। इंग्लिश में बोलते हैं इस पेंटिंग को डायगोनल। डायगोनल दोनों याद रखिएगा, अगर हिंदी में विकर्ण ना आकर के इंग्लिश में हिंदी दे दे कि डायगोनल पेंटिंग किसकी है तो तैयब मेहता की है। तैयब मेहता को किस वर्ष केंद्रीय ललित कला एकेडमी न्यू दिल्ली का राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था? 1965 में। प्रथम त्रिवार्षिकी न्यू दिल्ली का स्वर्ण पदक किस चित्रकार को प्राप्त हुआ था? तैयब मेहता को। किस चित्रकार ने मुंबई के एक स्टूडियो में फिल्म संपादक के रूप में कार्य किए थे? तैयब मेहता। तैयब मेहता किस कला शैली से काफी प्रभावित रहे हैं? अभिव्यंजनावादी कला आंदोलन से प्रभावित थे शैली से। तैयब मेहता की मुलाकात शुरुआत कैरियर में किस चित्रकार से हुई थी? मजीद से। तैयब मेहता को उनके किस चित्र पर प्रथम त्रिनाले स्वर्ण पदक मिला था? गिरते हुए शरीर, इंग्लिश में बोलते हैं फॉलिंग फिगर। फॉलिंग फिगर पूछा गया है फॉलिंग फिगर किसकी है? फॉलिंग फिगर है तैयब मेहता की, उसे हिंदी में बोलते हैं गिरते हुए शरीर। 1968 में इनको त्रिनाले से स्वर्ण पदक अवार्ड मिला था तैयब मेहता को। तैयब मेहता की चित्रण शैली किस अभिव्यंजनावादी कलाकार से काफी प्रभावित थी? फ्रांसिस बेकन से। तैयब मेहता को उनकी किस फिल्म के लिए 1970 में फिल्म फेयरी क्रिटिक अवार्ड मिला था? उनकी कुडाल मूवी पर इनको फिल्म क्रिटिक फेयरी अवार्ड मिला। तैयब मेहता को किस वर्ष मध्य प्रदेश सरकार ने कालिदास सम्मान से सम्मानित किए? 1988 में। इनकी प्रसिद्ध चित्र है विकर्ण, जिसे डायगोनल बोलते हैं, डायगोनल पेंटिंग किस दशक में बनकर तैयार हुई थी? 1970, 1970 में। तैयब मेहता की मृत्यु कब हुई थी? इनकी मृत्यु हुई थी 2009 में मुंबई में। 1925 में पैदा हुए थे और 2009 में इनकी मृत्यु हो गई थी। डायगोनल सीरीज जिसे बोलते हैं विकर्ण चित्र श्रृंखला, बहुत मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पेंटिंग है ये वाली इनकी। ऑयल ऑन कैनवस पे बनाए हैं 1973 में National Gallery of Modern Art New Delhi में एग्जिबिट है। शांति निकेतन त्रिफलक श्रृंखला है, ऑयल ऑन कैनवस 1986 में बनाए थे। इनकी प्रमुख चित्र श्रृंखला देखिए तैयब मेहता की। काली 2000 में बनाए, महिषासुर मर्दिनी कैनवस पर ऑयल कलर में 1993, क्रूसिफिकेशन 1959 में बनाया, blue figure 1965, gesture 1977, gesture celebration acrylic में बनाया था 2000 में, बहुत फेमस है इनकी सेलिब्रेशन। बैल rickshaw oil on canvas, rickshaw खींचने वाला रिक्शा पुलर बहुत फेमस रही है ऑयल ऑन कैनवस। गिरते हुए शरीर जिसे बोलते हैं फॉलिंग फिगर्स ऑयल ऑन कैनवस 1968। संकेत इशारा जेस्चर 2005। रिक्शे वाला, रिक्शे वाला इन्होंने एक्रेलिक ऑन कैनवस में बनाए 2002 में। साड़ बुल कैनवस पर ऑयल कलर में। नील, नीला सिर blue head oil on canvas. Santhal का बसंत उत्सव, बंधा हुआ सांड, काली चिड़िया, शांति निकेतन, त्रिफलक ऑयल ऑन कैनवस 1986 में। राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा न्यू दिल्ली में एग्जिबिट है। Blue torso oil on canvas 1973 में बनाए। नेक्स्ट आर्टिस्ट है वासुदेव स्मार्ट। वासुदेव स्मार्ट का जन्म हुआ था 1925 में और 1999 में इनकी मृत्यु। वासुदेव स्मार्ट का जन्म कब और कहाँ हुआ? 1925 सूरत गुजरात में। वासुदेव स्मार्ट ने चित्रकला डिप्लोमा कहाँ से कंप्लीट की? Sir J school of arts Mumbai से। वासुदेव स्मार्ट किस राज्य की राज्य ललित कला एकेडमी के सदस्य रहे थे? गुजरात राज्य ललित कला एकेडमी के सदस्य रहे थे। वासुदेव ने दो वर्षीय भित्ति कला के प्रशिक्षण कहाँ से ली थी? बीएचयू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से इन्होंने अपने भित्ति चित्र का एजुकेशन लिए थे वासुदेव स्मार्ट ने। वासुदेव स्मार्ट की चित्रण कला पर किस कलाकार की कला से काफी प्रभावित दिखाई देता है? तो ये इन्फ्लुएंस रहते हैं जे एम अहिवासी। जे एम अहिवासी भी बहुत फेमस भित्ति चित्रकार हैं। इनका इवन मीरा का मेवाड़ त्याग बहुत फेमस पेंटिंग भी रहा है। और जे एम अहिवासी के बारे में अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट से विजिट करके इन आर्टिस्ट को अच्छे से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट हैं। यहाँ से क्वेश्चंस आपको एग्जाम में आने के चांसेस हो जाएंगे, इवन आए हुए भी हैं इसलिए बोल रही हूँ। नेक्स्ट है वासुदेव स्मार्ट किस धर्म से संबंधित कलाकार थे? वैष्णव धर्म से संबंधित कलाकार थे। किस भित्ति चित्रकार ने भित्ति विधि पर आधारित भारतीय भित्ति चित्र पुस्तक लिखी? वासुदेव स्मार्ट ने भारतीय भित्ति चित्र पुस्तक लिखे थे। बादामी गुफा की प्रतिलिपियां निर्मित करने के लिए भारत सरकार ने आपको कब आमंत्रित किया था? 1954 में। वासुदेव स्मार्ट कहाँ से संबंधित एक प्रसिद्ध कलाकार थे? गुजरात से। ये वाली लाइन नहीं भूलिएगा, बादामी गुफा की प्रतिलिपियां इनको उन्नीस सौ चौवन में बुलाया गया था वासुदेव स्मार्ट को निर्मित करने के लिए। और बादामी गुफा की खोज उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में स्टेला क्रैमरिस ने की। टोटल यहाँ पे चार गुफाएं हैं। और वासुदेव स्मार्त प्रमुख रूप से किस विधा के कार्य के लिए जाने जाते हैं? फ्रेस्को भित्ति चित्र के लिए, फ्रेस्को भित्ति चित्र के लिए। भित्ति चित्र के टू प्रोसेस हैं, एक फ्रेस्को ब्यूनो है और दूसरा है फ्रेस्को सेको। फ्रेस्को सेको ब्यूनो जो है वेट ऑन वेट प्लास्टर पे किया जाता है, सेको लाइक ड्राई मतलब काम करते रहिए, सूख जाता है, लेयर बाय लेयर हम काम कर सकते हैं, लेकिन फ्रेस्को ब्यूनो में on the spot layer by layer तुरंत रेडी करना होता है। चलिए नेक्स्ट लाइन देख लेते हैं। वासुदेव स्मार्ट ने किसके निर्देशन में अजंता और बाघ गुफाओं के चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार किए थे? जेएम अहिवासी के निर्देशन में। वासुदेव स्मार्ट को प्रमुख रूप से किस लिए जाना जाता है? फ्रेस्को भित्ति चित्र के लिए जाना जाता है एवं लघु चित्रकारी के लिए जाना जाता है। वासुदेव स्मार्ट ने स्मार्ट ने भित्ति चित्रकारी के लिए किस सामग्री का यूज किए थे? कौन सा मटेरियल यूज किए थे? खनिज रंग और जल रंग, oil colour, oil colour, water colour और मिनरल्स कलर, तीनों का यूज किए थे इन्होंने अपनी भित्ति चित्रकारी में। प्रमुख पुस्तकें कला दर्पण, रसिक प्रिया, पुष्प वाटिका, रूप संहिता, समाहिता, भारतीय भित्ति चित्र इनके प्रमुख चित्र हैं। असम मार्केट वाटर कलर में बनाया गया पेपर पर। नेक्स्ट आर्टिस्ट है वीरेन डे। वीरेन डे के बारे में नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करूंगी। मेक श्योर आपने लाइक कर दिया होगा, अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching, best wishes for your exam.